आज हम लोग साइंस का चैप्टर नंबर थ्री स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें कि हमें मेटल्स और Non-Metals के बारे में डिटेल में पढ़ना है। चैप्टर काफ़ी ज़्यादा लंबा है, इसमें हमें कई सारे टॉपिक्स कवर करने हैं, इसीलिए इसको हम लोग दो से तीन पार्ट में कंप्लीट कर लेंगे। ये इस चैप्टर का सबसे पहला पार्ट है और इसके जितने भी पार्ट्स आएंगे सभी का लिंक आपको इसी वीडियो के पिन कमेंट में मिल जाएगा। आपके बोर्ड्स के प्रिपरेशन के लिए ऑलमोस्ट हर सब्जेक्ट्स का वीडियोज़ इस चैनल पर अवेलेबल है। उनको देखने के लिए सिंपली आपको इस चैनल के PLAYLIST में जाना है, जहां पर अलग अलग कैटेगरीज में आपको हर क्लासेस के वीडियोज़ मिल जाएंगे। यहाँ से आप अपनी क्लास को बिल्कुल फ्री में कभी भी देख सकते हैं। हमेशा की तरह सबसे पहले ब्रेन मैपिंग कर लेते हैं ताकि हमें पता रहे कि कौन-कौन सा टॉपिक्स इस चैप्टर में हमें पढ़ना है। सबसे पहले तो हम लोग चैप्टर का इंट्रोडक्शन देखेंगे, उसके बाद हमारा अगला टॉपिक होगा क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स। इसके अंदर तीन सब टॉपिक्स हैं, जिसमें कि पहला है अकरेंस ऑफ एलिमेंट्स, दूसरा है मिनरल्स एंड ओर्स और तीसरा है फिजिकल प्रॉपर्टीज़। और इतने सारे फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में हमें डिटेल में पढ़ना है। उसके बाद हमें मेटल्स के केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ना है। इसके अंदर हम लोग देखेंगे कि मेटल्स जब ऑक्सीजन के साथ या वाटर के साथ या एसिड या एल्कलीज के साथ रिएक्ट करते हैं तो क्या रिजल्ट मिलता है। हमारा अगला टॉपिक होगा रिएक्टिविटी ऑफ मेटल्स। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के बारे में। उसके बाद हमारा अगला टॉपिक होगा नोबल मेटल्स और इसके अंदर चार सब टॉपिक्स हैं और इतने सारे टॉपिक्स को पढ़ने के बाद ये पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। पिछले क्लास में यानी कि क्लास सेवन में ही हमने प्योर सब्सटेंसेस के बारे में पढ़ा था कि प्योर सब्सटेंसेस क्या होते हैं। एक बार उसको रिवाइज कर लेते हैं। प्योर सब्सटेंसेस ऐसे मटेरियल्स होते हैं जो कि एक ही तरह के पार्टिकल से मिलकर बने होते हैं। A sample of a given element और a given compound is a pure substance. चाहे हम लोग किसी भी एलिमेंट को पकड़ लें या किसी कंपाउंड को पकड़ लें, ये प्योर सब्सटेंस का एग्जाम्पल होता है। इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं कि प्योर सब्सटेंसेस दो तरह के हो सकते हैं, एक होता है एलिमेंट और दूसरा होता है कंपाउंड। अब बात आती है कि एलिमेंट क्या होता है और कंपाउंड क्या होता है। इसके बारे में भी हमने क्लास सेवन में पढ़ा था, एक बार उसको क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। एलिमेंट ऐसे सब्सटेंसेस को बोलते हैं जो कि सिर्फ एक ही तरह के एटम से मिलकर बना होता है। वही चीज़ यहाँ पर लिखा है, made by same kind of atoms. जैसे कि ऑक्सीजन, ऑक्सीजन एक ऐसा सब्सटेंस है जो कि एक ही तरह के एटम से मिलकर बना होता है। यहाँ पर देखिए ऑक्सीजन का एटम, ऑक्सीजन का एटम, दो ऑक्सीजन का एटम जब मिल जाता है तो उसके बाद ऑक्सीजन गैस बनकर तैयार होता है। लेकिन अगर हम लोग कंपाउंड की बात करें तो कंपाउंड ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो कि एक ही तरह के मॉलिक्यूल से मिलकर बने होते हैं, या इसको हम लोग ऐसे भी बोल सकते हैं कि कंपाउंड ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो कि डिफरेंट टाइप ऑफ एटम्स के मिलने के बाद बनते हैं, लेकिन एटम्स एक फिक्स्ड रेशियो में होते हैं। एग्जाम्पल के लिए वाटर, वाटर एक कंपाउंड है जो कि एच टू ओ नाम के मॉलिक्यूल्स के मिलने के बाद बनता है। अगर आप एच टू ओ को देखेंगे तो इसमें एक फिक्स्ड रेशियो में एटम्स प्रेजेंट है। इसमें दो हाइड्रोजन के साथ एक एटम ऑक्सीजन का भी होता है। बस वही चीज़ यहाँ पर बताया भी गया है, this is because a given element और compound Is made up of atoms और मॉलिक्यूल्स ऑफ सेम काइंड। मतलब जो एलिमेंट होता है वो एक ही तरह के एटम से मिलकर बना होता है और जो कंपाउंड होता है वो एक ही तरह के मॉलिक्यूल से मिलकर बना होता है। डिफरेंट एलिमेंट्स और compounds differ from each other in their physical and chemical properties as they are made up of atoms और मॉलिक्यूल्स ऑफ डिफरेंट काइंड। इसका मतलब ये हुआ कि हर एलिमेंट और हर कंपाउंड एक तरह का नहीं होता है, उनका फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज डिफरेंट हो सकता है क्योंकि उसमें प्रेजेंट एटम्स या उसमें प्रेजेंट मॉलिक्यूल्स डिफरेंट हो सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए ऑक्सीजन भी एक एलिमेंट है। अगर हम लोग हीलियम को देखें तो हीलियम भी एक एलिमेंट है और हाइड्रोजन भी एक एलिमेंट है। तीनों एलिमेंट है लेकिन तीनों का फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज सेम नहीं होगा क्योंकि तीनों अलग-अलग तरह के एटम से मिलकर बना हुआ है। इसी तरह से हर कंपाउंड का भी प्रॉपर्टी सेम नहीं होता है। एग्जाम्पल के लिए एच टू ओ भी एक कंपाउंड है, सी ओ टू भी एक कंपाउंड है, एच टू एस ओ फोर भी एक कंपाउंड है, लेकिन सबका केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टी अलग होगा क्योंकि सब में अलग-अलग तरह का मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होता है। अब तक हम लोग जितना कुछ पढ़े उसमें आपको प्योर सब्सटेंस का डेफिनेशन याद रखना है। आप लिख सकते हैं materials made up of same kind of particles are known as pure substances. एकदम सिंपल डेफिनेशन है। उसके बाद आपको याद रखना है कि प्योर सब्सटेंसेस को हम लोग दो कैटेगरी में बांटते हैं। एक होता है एलिमेंट जो कि एक ही तरह के एटम से मिलकर बना होता है। अगर ऑक्सीजन है तो सिर्फ ऑक्सीजन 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 हमें दिखेगा। और कंपाउंड जो है एक ही तरह के मॉलिक्यूल से मिलकर बना होता है, जैसे कि वाटर एक कंपाउंड है, वाटर को अगर हम लोग उठाएंगे तो उसमें सिर्फ H two O, H two O, H two O ऐसे करके बहुत सारा मॉलिक्यूल्स हमें देखने को मिलेगा। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स। हमारे धरती पर बहुत सारे एलिमेंट्स प्रेजेंट है। अगर हम लोग प्रिसाइजली बात करें तो टोटल 118 एलिमेंट्स हैं जिसके बारे में अभी तक हमें पता चला है। There are about 118 elements known at the present. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको याद रखिएगा। इट इज़ डिफ़िकल्ट। देखिए क्लासिफिकेशन हम लोग क्यों करते हैं, क्लासिफिकेशन क्या होता है। हमारे पास 118 एलिमेंट्स है और उसको हम लोग कैटेगराइज कर देते हैं। जो एक तरह का एलिमेंट है उसको हम लोग अलग रख लेते हैं और जो अलग तरह का एलिमेंट है उसको अलग रख लेते हैं। इसी चीज़ को हम लोग कहते हैं क्लासिफिकेशन। क्यों करते हैं क्लासिफिकेशन, उसी के बारे में यहाँ पर बताया गया है। It is difficult to study the study and describe all the properties of all these elements separately. Total 118 element है और अगर हम लोग सबको अकेले अकेले अलग अलग पढ़ने लगे तो कितना ज़्यादा समय लग जाएगा। इसीलिए जितना भी एक तरह का एलिमेंट होता है ना उसको हम लोग एक कैटेगरी में डाल देते हैं और सबके बारे में एक ही बार में पढ़ लेते हैं। इसीलिए हम लोग को क्लासिफिकेशन करना बहुत ज़रूरी होता है। Hence elements showing similar properties are grouped together and their general characteristic are studied. इसीलिए हम लोग एक ही तरह के प्रॉपर्टीज़ वाले एलिमेंट को ग्रुप कर लेते हैं, एक साथ एक ग्रुप में डाल देते हैं और उसका जनरल कैरेक्टरिस्टिक, उसका जो भी खासियत होता है उसके बारे में पढ़ लेते हैं।
Such grouping of element is called classification of elements. और इसी तरह ग्रुपिंग कर देने को ही हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स कहते हैं। एलिमेंट्स को ब्रॉडली दो कैटेगरीज में क्लासीफाई किया जाता है, एक होता है मेटल्स और दूसरा होता है Non-Metals. अभी देखिए हम लोग फ्लो चार्ट बनाए थे, उसमें देखे थे कि प्योर सब्सटेंसेस को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया, एक होता है एलिमेंट और एक होता है कंपाउंड। उसके बाद एलिमेंट को फिर से दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, एक होता है मेटल और दूसरा होता है नॉन मेटल। दो कैटेगरी हो गया। तो हम लोग सिर्फ इन्हीं दोनों के बारे में अभी पढ़ने वाले हैं इस वाले चैप्टर में। कंपाउंड के बारे में इस चैप्टर में हमें नहीं पढ़ना है, हम लोग को एलिमेंट के बारे में ही पढ़ना है और एलिमेंट के जो टाइप्स हैं उसके बारे में पढ़ना है। This classification is based on the difference in their physical and chemical properties. ये जो क्लासिफिकेशन किया गया है 118 एलिमेंट्स है और इसको दो कैटेगरीज में जो बांटा गया है इसका कुछ बेसिस है। ऐसे नहीं कि रैंडमली किसी को उठाकर एक ग्रुप में डाल दिया गया और किसी को उठाकर दूसरे ग्रुप में डाल दिया गया। एक्चुअली क्लासिफिकेशन के लिए दो चीज़ को कंसिडर किया जाता है, जिसमें कि पहला है हर एलिमेंट का फिजिकल प्रॉपर्टीज़ और दूसरा है हर एलिमेंट का केमिकल प्रॉपर्टीज़। फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ को देखने के बाद ही हम लोग कह सकते हैं कि वो एलिमेंट मेटल है या नॉन मेटल है। यहाँ से एक सब टॉपिक स्टार्ट होता है अकरेंस ऑफ एलिमेंट्स, मतलब एलिमेंट्स कहाँ पर पाए जाते हैं, उनका सोर्स क्या है, उसी के बारे में यहाँ पर हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। अभी जस्ट हमने देखा कि एलिमेंट्स दो तरह के होते हैं, एक होता है मेटल और दूसरा होता है नॉन मेटल। मेटल का सोर्स क्या है उसके बारे में इस वाले पैराग्राफ में हम लोग पढ़ेंगे और नॉन मेटल का सोर्स क्या है उसके बारे में इस वाले पैराग्राफ में पढ़ेंगे। Metals exist in abundance in the earth's crust. Metal बहुत अधिक मात्रा में हमारे धरती के क्रस्ट में पाया जाता है। क्रस्ट क्या होता है? धरती का जो ऊपर वाला लेयर है उसी को हम लोग क्रस्ट कहते हैं। इसी में मेटल्स पाया जाता है और इसी में से हम लोग इसको एक्सट्रैक्ट करते हैं। एल्यूमिनियम सबसे ज़्यादा एबेंडेंट मेटल है हमारी धरती पर, मतलब सबसे अधिक मात्रा में हमारे धरती पर एल्यूमिनियम ही पाया जाता है। एक नंबर पर aluminium and it is followed by iron, मतलब दो नंबर पर आयरन आता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एमसीक्यू में या फिल इन द ब्लैंक्स में आपसे पूछा जा सकता है, आप इसको याद रखिएगा। मेटल्स दो तरह के हो सकते हैं, एक होता है हाईली रिएक्टिव मेटल और दूसरा होता है लेस रिएक्टिव मेटल। जो हाईली रिएक्टिव मेटल होता है ना, वो आसानी से किसी दूसरे एलिमेंट के साथ रिएक्शन कर लेता है और कभी भी वो प्योर फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करता है। एग्जाम्पल के लिए सोडियम, पोटेशियम, एल्यूमिनियम और जिंक, ये सब कुछ एग्जाम्पल हो गए हाईली रिएक्टिव मेटल्स के। ये सब हमारे नेचर में कंपाउंड के फॉर्म में पाए जाते हैं, मतलब या तो ये ऑक्सीजन के साथ मिलकर ऑक्साइड बना लेते हैं, या तो सल्फर के साथ मिलकर सल्फाइड बनाकर रहते हैं, या तो कार्बन के साथ मिलकर कार्बोनेट्स बनाकर रहते हैं। उसके बाद अगर हम लोग लेस रिएक्टिव मेटल्स की बात करें तो ये ऐसे मेटल्स होते हैं जो कि आसानी से किसी दूसरे एलिमेंट के साथ रिएक्शन नहीं करते हैं। एग्जाम्पल के लिए गोल्ड, सिल्वर, प्लेटिनम, ये सब कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स हो गए जो कि हमेशा नेचर में एलिमेंटल फॉर्म में या नेटिव स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं, मतलब अकेले पाए जाते हैं। गोल्ड आपको प्योर मिल जाएगा, सिल्वर आपको प्योर मिल जाएगा धरती के अंदर, प्लेटिनम प्योर मिल जाएगा, ये किसी के साथ कंपाउंड बनाकर नहीं रहता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को अंडरलाइन कर लीजिए। मेटल कहाँ पे पाए जाते हैं उसके बारे में आपसे पूछा जा सकता है। सबसे अधिक मात्रा में एल्यूमिनियम पाया जाता है और दो नंबर पर आयरन है, इसके बारे में भी आप याद रखिएगा। दो तरह का मेटल हो सकता है, एक होता है हाईली रिएक्टिव और एक होता है लेस रिएक्टिव। हाईली रिएक्टिव का एग्जाम्पल्स भी आपको याद रखना है जो कि है सोडियम, पोटेशियम, एल्यूमिनियम और जिंक। और लेस रिएक्टिव का भी आपको एग्जाम्पल याद रखना है जो कि है गोल्ड, सिल्वर, प्लेटिनम। अब बात करते हैं दूसरे तरह के एलिमेंट की जिसको हम लोग Non-Metals कहते हैं। नॉन मेटल ऐसा सब्सटेंस होता है जो कि फ्री स्टेट में हमारे एटमॉस्फेयर में, हमारे वातावरण में पाया जाता है। एग्जाम्पल के लिए ऑक्सीजन और नाइट्रोजन दो जाने माने एग्जाम्पल्स हैं Non-Metals का। ऑक्सीजन और नाइट्रोजन दो ऐसे Non-Metals हैं जो कि हमारे एटमॉस्फेयर में फ्री स्टेट में पाए जाते हैं, मतलब ये किसी के साथ कंपाउंड बनाकर नहीं रहते हैं, इनको ज़रूरत ही नहीं पड़ता है, ये अकेले पाए जा सकते हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे Non-Metals भी होते हैं जो कि हमारे नेचर में कंपाउंड के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, या तो वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके ऑक्साइड बनाकर रहेंगे या तो नाइट्रोजन के साथ रिएक्ट करके नाइट्राइट बनाकर रहेंगे। एक नॉन मेटल है सल्फर, इसका एक खासियत होता है जो कि आपको याद रखना है। सल्फर एक ऐसा नॉन मेटल है जो कि हमारे नेचर में फ्री स्टेट में भी पाया जा सकता है, मतलब अकेला प्योर फॉर्म में सल्फर आपको मिल जाएगा हमारे नेचर में। और इसके साथ साथ ये कंबाइंड स्टेट में भी पाया जा सकता है, मतलब कभी-कभी सल्फर कंपाउंड के फॉर्म में हमें देखने को मिलता है। एग्जाम्पल के लिए सल्फर आपको सल्फाइड्स के फॉर्म में या सल्फेट्स के फॉर्म में देखने को मिल सकता है। ये दोनों सल्फर का ही कंपाउंड है। एक और नॉन मेटल है कार्बन, जो कि हमारे नेचर में फ्री स्टेट में भी पाया जा सकता है और कंबाइंड स्टेट में भी पाया जा सकता है। जब कार्बन फ्री स्टेट में होता है या नेटिव स्टेट में होता है तब ये डायमंड के रूप में, ग्रेफाइट के रूप में और फुलरीन के रूप में हमारे नेचर में मिलता है। और जब कार्बन कंपाउंड्स के रूप में रहता है तो ये हमारे नेचर में कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में, कार्बोनेट्स के रूप में और बाइकार्बोनेट्स के रूप में पाया जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को फटाक से अंडरलाइन कर लीजिए। हमारे नेचर में बहुत सारे Non-Metals फ्री स्टेट में पाए जाते हैं और इसका एग्जाम्पल हो गया ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। और कुछ Non-Metals हमारे नेचर में कंपाउंड के फॉर्म में रहते हैं, जैसे वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके ऑक्साइड बनाकर रहते हैं या तो नाइट्रोजन के साथ रिएक्ट करके नाइट्रेट बनाकर रहते हैं। इसके अलावा आपको सल्फर और कार्बन का एग्जाम्पल याद रखना है जो कि दोनों फॉर्म में एग्जिस्ट कर सकता है। ये फ्री फॉर्म में भी मिलता है और कंपाउंड बनाकर भी हमारे नेचर में पाया जाता है। हमारा अगला सब टॉपिक है मिनरल्स एंड ओर्स। मिनरल्स क्या होते हैं और ओर्स क्या होते हैं और इन दोनों में डिफरेंस क्या है, यहाँ पर हम लोग अच्छे से समझेंगे। मिनरल का डेफिनेशन कहता है a mineral is a naturally occurring inorganic substance found deep under the surface of the earth. मतलब मिनरल हमारे नेचर में पाया जाने वाला एक ऐसा इनऑर्गेनिक सब्सटेंस है जो कि हमारे धरती के अंदर पाया जाता है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि हमारे धरती के अंदर तो बहुत कुछ पाया जाता है, तो क्या सब चीज़ को हम लोग मिनरल बोल देंगे? नहीं, सब चीज़ को हम लोग मिनरल नहीं बोल सकते हैं।
सिर्फ इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस को हम लोग मिनरल बोलेंगे। अब इनऑर्गेनिक सब्सटेंस क्या होता है? इनऑर्गेनिक सब्सटेंस हम लोग उन सब्सटेंस को कहेंगे, उन चीज़ों को कहेंगे जो कि एनिमल्स के कारण और प्लांट्स के कारण नहीं बने हैं। एग्जाम्पल के लिए गोल्ड को, सिल्वर को, एल्यूमिनियम को हम लोग मिनरल बोल सकते हैं क्योंकि ये सब इनऑर्गेनिक सब्सटेंस है। ये सब किसी ऑर्गेनिक मटेरियल से मतलब प्लांट्स और एनिमल से नहीं बना हुआ है। अब बात आती है कि ओर क्या होता है, तो ओर का डेफिनेशन कहता है an ore is an mineral form which one or more metals can be extracted profitably. मतलब ओर एक ऐसा मिनरल होता है जिसमें से हम लोग एक या एक से अधिक मेटल्स को प्रॉफिटेबली मतलब कम पैसा खर्च करके भी निकाल सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए एल्यूमिनियम मेटल को हम लोग बॉक्साइट ओर से निकालते हैं और आयरन मेटल को हम लोग हेमाटाइट ओर से निकालते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप याद रखिएगा। एक चीज़ आपको और याद रखना है कि जितने भी ओर्स हैं उनको हम लोग मिनरल बोल सकते हैं, लेकिन जितने भी मिनरल्स हैं उनको हम लोग ओर नहीं कह सकते हैं। हम लोग सिर्फ उसी मिनरल को ओर कहेंगे जिसमें से हम लोग आसानी से मेटल्स को निकाल सकते हैं। जिससे हम लोग मेटल्स को नहीं निकाल सकते हैं उसको हम लोग ओर नहीं कह सकते हैं। अब हमें समझना है कि मेटलर्जी क्या होता है। इसका डेफिनेशन कहता है the sequence of processes used to extract a metal in its pure form from its ore is called metallurgy. मतलब मेटलर्जी एक ऐसा प्रोसेस है जिसको यूज़ करके हम लोग ओर में से एक प्योर फॉर्म ऑफ मेटल को निकाल सकते हैं। अभी जस्ट हमने देखा कि ओर में से हम लोग क्या निकालते हैं, ओर का प्योरिफिकेशन किया जाता है, उसका उसका एक्सट्रैक्शन किया जाता है और उसके बाद उसमें से एक या एक से अधिक मेटल्स मिलते हैं। तो इसी एक्सट्रैक्शन के प्रोसेस को ही हम लोग मेटलर्जी कहते हैं। मेटल के ओर में से मेटल्स का एक्सट्रैक्शन करने के लिए हमें कुछ स्टेप्स फॉलो करने होते हैं जिसके बारे में यहाँ पर हमें बताया गया है। सबसे पहला स्टेप होता है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओर, दूसरा स्टेप है रिडक्शन और तीसरा स्टेप है रिफाइनिंग ऑफ मेटल। इन तीनों स्टेप्स को फॉलो करने के बाद हम लोग एक ओर में से प्योर मेटल को निकाल सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए बॉक्साइट में से एल्यूमिनियम को निकालने के लिए हम लोग यही तीनों स्टेप को फॉलो करेंगे और उसके बाद प्योर एल्यूमिनियम हमें प्राप्त हो जाएगा। सबसे पहला स्टेप है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओर। जब भी हम लोग ओर को निकालते हैं ज़मीन के अंदर से तो वो बहुत ज़्यादा इम्प्योर होता है, उसमें बहुत बड़े बड़े इम्प्योरिटीज़ होते हैं। इसी इम्प्योरिटीज़ को निकालने के प्रोसेस को हम लोग कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओर कहते हैं। It is the process of removal of impurities from the ore. Impurities को निकालने के बाद उस ओर का रिडक्शन किया जाता है जिससे कि जितने भी मेटल्स उसमें प्रेजेंट होते हैं उनको अलग अलग कर लिया जाता है। It is the process of treating the metal ore to get the metal in its free state. जो भी मेटल उसमें रहेगा उसको फ्री स्टेट में मतलब उसको अकेला कर दिया जाएगा। इतना करने के बाद उसको उसका रिफाइनिंग किया जाता है, रिफाइनिंग ऑफ मेटल किया जाता है। मतलब जो मेटल हमें प्राप्त हुआ उसमें कुछ ऐसे इम्प्योरिटीज़ एग्जिस्ट करते हैं जो कि बहुत छोटे होते हैं, उनको हटाने के लिए रिफाइनिंग किया जाता है। The metal obtained by the reduction is generally impure, वो इम्प्योर होते हैं। Refining is the process of purification of this impure metal. Refining process से हम लोग इस इम्प्योर मेटल को प्यूरिफाई करते हैं और उसके बाद हमें एक प्योर मेटल मिल जाता है। Let us now study and compare the physical and chemical properties of metal and non-metals. अब हमें मेटल्स और Non-Metals के फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में एक एक करके पढ़ना है, लेकिन इसको हम लोग अगले क्लास में स्टार्ट करेंगे। आपको अगर इसका पार्ट टू भी चाहिए तो आप कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इन सब के बदले में हम आपके पढ़ाई को और भी ईजी और इंटरेस्टिंग बनाते रहेंगे। अब तक आपके साइंस के जितने भी चैप्टर्स को मैंने कंप्लीट करवा दिया है उनके वीडियोस को देखने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए और इसके बाद वाले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।